topper बनने के लिए बेस्ट ट्वेंटी tips. छात्र हमेशा topper बनने के टिप्स की तलाश में रहते हैं, लेकिन क्या वास्तव में आपके कंफर्ट जोन से बाहर आए बिना आसमान तक पहुंचना संभव है? टॉपर्स दूसरों से आगे रहने का कारण यह है कि उनमें अच्छी आदतें होती हैं। नीचे सूचीबद्ध कुछ आदतें हैं जिन्हें आप अगला topper बनने के लिए अपना सकते। नियमित तय घंटे पढ़ाई करें। सबसे पहले और सबसे महत्वपूर्ण क्वालिटी जो उनमें देखने को मिलती है वो यह है कि वे लंबे समय तक सफल होने के लिए पूरे अनुशासन में रहते हैं। टॉपर्स किसी अन्य ईमानदार छात्र की तरह अपनी तैयारी के दौरान समय और ऊर्जा के महत्व को समझते हैं, इसलिए वे अपने पढ़ाई के घंटों के दौरान बेहद अनुशासित रहते हैं। वह प्रतिदिन रे समझना प्रथम परंतु सबसे महत्वपूर्ण तत्व जो सभी छात्रों को जानना चाहिए कि उनमें पढ़ने की इच्छा और नया जानने सीखने का उत्साह होता है। topper बनने का कोशिश नहीं, बल्कि ज्ञान समेटने सब कुछ जानने का जोश उनको उस मुकाम तक ले जाता है। क्योंकि छात्र सीखते रहते हैं, इसलिए उनका आत्मविश्वास बढ़ता है। इसलिए प्रतियोगी छात्रों के topper स्मार्ट स्टडी करें, उनके पढ़ाई करने के तरीके को स्मार्ट स्टडी कहते हैं। संपूर्ण पाठ्यक्रम को समय प्रबंधन के तहत समय से समाप्त करना और पढ़ाई के दौरान सूझबूझ से काम लेना इस प्रक्रिया में आता है। प्रतियोगी परीक्षा के topper और असफल उम्मीदवार के बीच बुनियादी अंतर एक समर्पण और स्थिरता का मिलता है, जो कि अभ्यास के साथ निखरता है। नई चीजों को नोट्स तैयार करें। तीसरी बात जो उन्हें दूसरे छात्रों से अलग करती है वह है उनकी notes making skill. School college coaching में पढ़ाए गए पाठ्य के पश्चात भी खुद अध्ययन कर अपने नोट्स तैयार करना और पाठ्यक्रम को पूरा खत्म करना उनको उनके topper kaise bane में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। हर टॉपिक को कॉन्सेप्ट वाइज समझें। topper kaise bane इसके लिए कभी भी किसी भी तथ्य को रट्टा मारकर याद नहीं करते, बल्कि हर तथ्य को कॉन्सेप्ट वाइज समझते हैं। इससे इनके ज्ञान में विस्तार होने के साथ-साथ प्रश्न के विविधताओं से सामना करने का सहायता करते हैं। इससे उनमें एक अलग तरह की रिफ्लेक्टिव सोच विकसित हो पाती है और वे किसी भी प्रकार की सम रिवीजन करें। topper अपने पढ़े हुए ज्ञान को एक निश्चित अंतराल पर वैज्ञानिक तरीके से रिवीजन करते हैं ताकि वह परीक्षा के लिए उसे बेहतर तरीके से याद रखकर प्रकट कर सकें। topper kaise bane यह किसी तथ्य को पढ़ने के पश्चात उसका रिवीजन 24 घंटे के अंदर अवश्य करें। फिर से एक सप्ताह के बाद जांचें और फिर एक माह छह माह के पश्चात फिर रिवीजन करें। प्रश्न पूछने में कभी संकोच न करें। topper kaise bane के लिए वह लोग अपनी शंकाएं निसंकोच व्यक्त करते हैं।
बिना किसी भय के अपनी बात सबके सामने रखने का साहस अपने अंदर रखते हैं। क्लास, कोचिंग, ग्रुप स्टडी में कुछ समझ में न आने पर वह अपने डाउट को तुरंत सबके सामने रखकर उसका हल प्राप्त करते हैं। Mock test bot model paper solve करें। कॉम्पिटिटिव एग्जाम के टॉपर्स मॉक टेस्ट सीरीज और पिछले कुछ सालों के पेपर्स जरूर सॉल्व करते हैं। इससे उनमें इस बात का भरोसा बढ़ता है कि वे किसी भी एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं। पुराने पेपर्स सॉल्व करने से कॉन्फिडेंस आता है। मॉक टेस्ट सीरीज हल करने से छात्रों को परीक्षा में किस तरह के सवाल आते हैं इसका पक्की परीक्षा में कठिन सवालों पर ज्यादा वक्त बर्बाद नहीं करें। कोई भी सफलता तब तक नहीं मिल सकती जब तक कि बेहतर टाइम मैनेजमेंट नहीं किया जाए। वैसे तो टाइम मैनेजमेंट का ध्यान पूरे साल भर रखना चाहिए, लेकिन एग्जाम के अंतिम समय में यह और भी जरूरी हो जाता है। टॉपर्स न केवल साल भर टाइम मैनेज करके चलते हैं, बल्कि एग्जाम हॉल में भी इसका ध्यान रखते। अपनी पुरानी गलतियों से सीखना। दोस्तों, किसी ने क्या खूब कहा है कि हमें अक्सर दूसरों की गलतियों से सीखना चाहिए, क्योंकि अगर हम अपनी गलतियों से सीखना शुरू कर दे तो पूरा जीवन कम पड़ जाएगा। लेकिन दोस्तों, बात जब इस स्टडी के हो तो पहले तो हमें अपनी गलतियों से सीखना चाहिए। आपको हमेशा ऑब्जर्व करना चाहिए क्या आपने अब तक जितने भी एग्जाम्स दिए, कमजोर विषयों पर अधिक ध्यान। यदि आपको topper बनना है तो आपको सभी सब्जेक्ट अच्छे से आने चाहिए। यदि आप किसी सब्जेक्ट में वीक हैं तो उसे ज्यादा समय दें या उसकी कोचिंग लगा लें। अधिकांश छात्र गणित में कमजोर होते हैं, इसलिए गणित पर विशेष ध्यान रखें।